साहस सरुका प्रातार बदल रही है जो हम कल कर रहे थे वो आगे भी हो ऐसा नहीं होना चाहिए प्यमोदी जब सत्ता में आये थे तो उनकी प्रात्मिक्ता थी हम कैसे सुरक्षित रहें सेना में भी समय के साथ बदलाव ज़रूरी है अगनी पत्य योजना को लेकर एक तरफ जहां देश के कई हिस्सों से प्रदर्शन की तस्वीरे सामने आ रही थी आगजनी की तस्वीरे सामने आ रही थी इसी बीच अबरास्टे सुरक्ष सलाकार अजी डोबाल ने भी अपना जो वचार है उस योजना पर उन्होंने रखा है उन्होंने कहा है कि अब वक्त बदल रहा है और उन्होंने तो धानमंत्री नरींद्र मोदी की तारीफ करते हुए कहा कि हालात के मताबिक बदलाओ जरूरी है अगनी पत्थ अपने में कोई योजना नहीं है भारत के आसपास के हालात बदल रहे और अब चुनौतिया भी ल आगरा हैं सब्सूंद्र का कोई मामला होता है कि जब थे अनुच्छि पर भी लगाता ब्रोपर्शन हुआ थे और इसको भी अजीर दोबाल ने बहुत ही रण नितिक बनांके उस परदशन को संद्ध कि दिल्ली में दंग हुए थे उसमें भी आजी दोबाल की बहुत बड़ी बिमुमिका रही थे उन्होंने इसको समाला था पूरी परस्पिटी को उन्होंने समाला था निसी रूप से अजी दोबाल के संकत मुचक की मुमिका नवाते आए है और चुकि अगनी पर जो युजना सरकार लाई चार सल बरती के लिए इस पर भी सरकार के कि जो युजना इसको लगाता बरो प्रशन हो रहा है देश के तोदा से पंदा रात्यों में आग जनी हो ही एक प्रेने रोकी गई प्रेनों रोकने के साथ सार कल भी भारत बंद का आवान था चैसो बाबन ते में कन रस्की कहीं तिसके पहले टेन अगनी बीरों से भी 50% लोगों को स्थाई कमिशन दिया जाएगा स्थाई कमांड डी जाएगी और उनको आंके बढ़ा जागा है उनकी फिर दोबारा टेनिंग की जाएगी और सेना में उनकी पर्माने निट्टी रहेगी इसके लावरों ने ये भी कहा एक कमांड तरह के फायदे हैं और जब हम पांच किलिया एकनोमी बनने की तरब अगरसर इस तरह की युजना को लाना बहुत आवर्सक होता है और अब प्रयाथ ही है कि जो युबा है वो अपन सामने आई है सबसे जादा हहिंचा की तस्पीरे वहां से सामने आई है विहार में इस लोक भारती जंदा पाटी की सरकार है गई act अखिर सरकार की कहा कमी है, सरकार क्यों इस योजना के बारे में नई समझा पा रही है कि अब राश्टिय सुरक्षा सलाकार को भी इस मुद्दे पर आगे आकर बोलना पड़ा कि बिहार में भारती कड़बंदन इस सरकार जनता रल युनाइटर भारती पाते कड़बंदन है वापा सरकार चल लए हाला कि कल भी शुरुफ जय थे और जनता रल युनाइटर के लोग मुक्वंत्री रहे हैं वहां के जो नितिज्द कमारों ने बढ़ा वियान दोना का था कोई भी रहा लेने के पहले हम से पूछा नहीं जाता है कि अगर भरती कर रहा है कोई भी आप बड़ा निर्णा ले तो उसके लिए आप और भरती की बात करें तो सक्षिरा भरती होती है बिहार सब्सक्राइब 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 परिवार को बेरहमी से पीटा जिसके बाद पीडित परिवार ने ड्रायल एक सो बारे की मदद से मामले को शांत कराया बता दे पुलिस ने दोनों पक्षों की तरफ से मुकदमा दर्च कर लिया है और पुलिस को आगे की कारवाई में चुट गई है समधाता गौरव श्वास्तो उस खबर पर अधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ चुके हैं गौरव क्या कुछ पूरा मामला है टैक्स वसूली के दौरान जुस तरह कि घटना सामने आई है कि वीडियो वायरल हुआ है क्या कुछ ये पूरा मामला है कि अधिक तोन तरह की घटना और घटना के बाद कहा जा रहा है कि ये जो मामला है ये पूरी तरह से नगान्गम जो करनी है और उनकी कार्णी कारी यह जो उनच्छे की अंधिली जैरा उनके भी के मामला था और साथिसाथ जब वहाँ पर जोन शेमें एक मैरत्या जी है जि पिर लोगो शोट भी आए थी गंबिट चोटे भी आई थी तो निस्वे मामले में संगाल ले गया व सभी लोगो करना था कि यह कोई वहां पर नोटिस देने के चिनोटिस नहीं लेता था जिक्टुप भबन स्वामी उनका आधे संगाता कि नोटिस देने आए था तो हमको प पर मार्पिट की गई और जी सब बीड़ो बारा होने के बाद संग्याल लिया गया और लखनो के नगराइट अजयकुमार देवीज ने इस तो बड़ी घुज़रा करते हुए उनको फिराल अभी जो अंज्रीव जहरा है जो जो उन्सेकी अधिकारी है रेविन अगर अगर आपकर करें जो आपके इसमान नहीं करिमियो खिलाब 167,375,324,447 नहीं पांच सुके चाहिए उनकाना और अब उनकाना थे नहीं करिमियों पर लगाई गई गया है जी जो वीडियो सामने आया है इसमें ये सामने आया है कि जो कर्मी है वो टैक्स वसूली के म सब्सक्राइब सब्सक्राइब इसके पहले भी तमाम तरह की घटा होती है पर बहाँ पर बड़े बड़े जो आपर पर तेस्ट के लिए तमाम तरह की जाते पर इसका शुक्राइब सब्सक्राइब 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 पर तेस जून को उप चुनाव होना है आज यहाँ प्रचार का आखरी दिन है शाम पाच बजे हाँ प्रचार धम जाएगा इस सीट को जीतने के लिए बेज़ुपी और सपा पूरा दम खम लगा रही है इसी क्रम में यूपी के सीम योगी अदितिनाथ मंगलवार को नस्ट करने की कोशिश की तो जनता उसको सबक सिखाना भी चानती है इसके साथ ही सीम योगी ने कहा कि यहाँ के गुंडा राज उमाफिया राज को डबल इंजिन की सरकार ने खत्म करने का काम किया है भारतिये जनता पार्टी किसी परिवार की पार्टी नहीं है भारतिये जनता पार्टी किसी खांदान की पार्टी नहीं है भारतिये जनता पार्टी जनता की पार्टी जनता जनार्दन के आश्रिवाद से बनी भी पार्टी और इसलिए एक सामने कारेकरता को आज प्रत्यासी प्रत्यासी की रूप में रामपुर लोकसभा सीट पर भारतिय जनता पार्टी ने आपके वीश आपको भिया है एक बार चुनाव जिता करके वहें जिए और मैं घंस्याम सिंग लोधी से अन्य था जो देड़ साल का कारेकाल इनको मिला है डेड़ साथ दो साल केवल रामपुर लोकसभा सीट के गाउंगा और घर घर जाकर के जनता जनार्दन की प्रतियावार वेक्त करें हम लोग विश्चाद के कारें यहां के लिए देंगे जिन विकास कारियों की आउसिक्तार इस रामपूर जनपत के लिए होती है जो प्रत्याची है गंचाम सिंग लोदी जी वो लगातार अपने पिरास में लगे हुए है रेलिया निकाल रहे हैं लोगों से डोटू टोड़ जाके बाते कर रहे हैं और उनकी समस्यां को संत्यू नजर आ रहे हैं तो कहीं नगें देखा जाए तो लोगों का जो बिश्वास है अब सफ़ा से तोलग हम होके बाच्पा की तरफ को बढ़ रहा है और बही जगा दूसरी और अगर सफ़ा के गदावर नेता आदम खा की बात कर जा तो आदम खा भी लगतार चुनावी जनसभा को सम्बोधित कर रहे हैं जो प्रृत्याशी सफ़ा से आसिम राजा उनके साथ जगा जगा जाकर लोगों से बास्चित कर रहे हैं स्वार टांडा में खास उनका ध्यान है और भी जगह है वहां पर वो जाकर लगातार जन्सभा को सम्भूदित कर रहे हैं अब इसमें देखने वाली बात दिल्चस्फ यही रहेगी कि चुनाव के दिन रामपूर की जो जनता है वो आखिर किस की और को जितवाती ने जर आती वाला क्योंकि देखिए उतरप्रदेश में दो जगह चुनाव होने हैं तो उसके चलते यहां पर जो रामपूर जो है वो बहुत गरम सीट माने जाती है रामपूर को वैसे तो खेर यह रामपूर बहुत शान से जगह माने जाती है अपने आपमें लेकिन कहीं जखा जाये तो पुलिस पर पूरी तारी से अलेट है अपने, यहां के जो पुलिस SP हैं और जो DM है, DM कप्तान लगातार यहां पर गश्ट कर रहे हैं, लोगों से बातचित कर रहे हैं और उनको समझा रहे हैं कि देखी किसी तरह की अवाव पर दिहार ना दें, जो आजकल देखी, आजकल एक यह ट्रेंड बन चुका है कि लोग जो है, वो सोशल साइट का साहर लेते हैं और एक गलत नेगटिविटी लोग माइंड में बढ़ते हैं, तो इन सब चीजों को ध्यान में रखते हुए, पुलिस कप्तान ने और DM ने ऐसे मैसिस कही सारे बाराल कर रहे हैं कि इन चीज अलिगर में बजलो वभाग की दोखा धड़ी सामने आई है, जहां एक तरफ अधिकारियों की सार्ट गाट से 1.4 किलो मीटर की लंबी लाइन अवैद रूप से डाल दी गई, वहीं दूसरी और 50 लाख से संबंधित वभाग को राजा स्वहानी पहुचाई गे, जिसमें व वभाग के अधिकारी की फर्जी आइडी बनागर वभाग के ही अधिकारियों की वभाग के साथ गोटाला किया, वहीं इसकी शिकायत करने पर भीउच अधिकारियों कोई कारवाई नहीं की. जो दूसर प्रकड़ था जिसमें 15 लाग का गबन किया था पीजी टू ने मनमौन सिंग नाम था उसका तो उसकी सेवाइं साफ कर दी गई है और नौकी बठास किया चुपा है मानिये प्रमानिय से मौदा दौरा इसमें काफी रभी जाच हुई थी और पुड़ा ही उन्होंने अच्छी चांश करने के पस्चा दी शिकायत करने के बावजूद भी उच अधिकारियों ने इस मामले पे कोई अभी तक इस मामले को संग्यान में नहीं लिया इस पर कोई कारिवाई नहीं की है हाला कि लोगों में एक हासा आग रोज भी देखने को मिल रहा है वही फर्जी आईडी बनाकर वहाग के ही अधिकारियों ने साथगार्ट करके इस घोटाले में साथ दिया है इस घोटाले में कई अधिकारी भी संलब्त पाए जार हैं जिसमें भाग के अधिकारी की फर्जी आईडी बनाकर भाग के ही अधिकारी उने साट गाड करके भाग के साथ घोटाला किया जहां एक तरह उत्रप्रदेश सरकार लगातार उत्रप्रदेश को और घोटाला मुक्त बनाने की कोशिश कर रही है लगातार कई तरह की योजनाय चलाई जा रही है कि किसी तरह की कोई घोटाले नहुप है संवधाता नितेश अलीगर से इस खबर प्रधिक जानकारी के लिए हमारे साथ जुड़ चुके नितेश क्या कुछ ये पूरा मामला है और किस तरह से ये जो घोटाला है वो किया गया है पूरा मामला अलीगर के बिजली विवाग का जिसमें अधिकारी की फड़ी आईडी बनाकर बिवाग के अधिकारी के साथ गाट करने का विवाग को नुकसान पहुचाने का कार्रे किया गया है और आपको बता जिए जब कि जो करमचारी है विजली विवाग का वो मनोहलाल सिंग जो तीन सालों से पेरलैसिस का मरीज है वो बिस्तर पही पड़ा हुआ है वो ओड़ी नी सकता और उसके हजी आईडी बनाकर उसके साथ गाट की गई है अब आगे जो उच अधिकारी है इस पर कैसे कारवाई कर रहें इस पूरे मामले पर किया उसकी खपर उच अधिकारियोंतक गई अगर उच्छ अधिकारी की अगर बात करी जाए तो उच्छ अधिकारी पल्ला जाड़ते हुए नजर आ रहे हैं और कार्वाई ना करते हुए नजर आ रहे हैं जी तमाम जानकारी के लिए आपका धनेवाग तुशार देन भर की बड़ी खबरों में इतना ही देखते रहे है प्राइम टीवी आप देख रहे हैं प्राइम टीवी सच साहस सरोकार